हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल टेस्टी कुकिंग 11 पर। फ्रेंड्स, फिर हम आपके सामने हाजिर हैं एक नई डिश के साथ। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे मुंबई के फेमस बटाटे वड़े। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना स्टार्ट करते हैं। बनाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि नए आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फ्रेंड्स, चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स, बटाटे वड़े बनाने के लिए सबसे पहले देखिए मैंने लिया है बोल। बोल में मैं डालूँगी बेसन। मैंने एक कटोरी बेसन लिया है। मैं इस बेसन को इसमें डाल दूँगी और मैं इसमें डालूँगी चावल का आटा। फ्रेंड्स, अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप इसमें डाल दीजिए कॉर्नफ्लोर। तो ये देखिए मैंने कॉर्नफ्लोर डाल देना है, ज़्यादा नहीं डालना है, दो चम्मच कॉर्नफ्लोर ही डालना है। तो देखिए मैंने फ्रेंड्स इसमें दो चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल दिया है। अब मैं इसमें डालूँगी नमक। तो फ्रेंड्स, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालेंगे। और फ्रेंड्स, पहली बात तो इसमें हल्का सा ही नमक डालेंगे, क्योंकि मैं अभी जो इसकी स्टफिंग बनाऊँगी उसमें भी नमक डालूँगी, इसलिए मैं इसमें हल्के नमक का यूज़ करूँगी। और अब मैं डाल दूँगी इसमें आधा चम्मच अजवाइन। फ्रेंड्स, अजवाइन डालने से पटाटे वड़े का टेस्ट बहुत ही मस्त आता है। तो देखिए मैंने आधा चम्मच अजवाइन डाल दी है। अब मैं इसमें डाल दूँगी हल्दी। फ्रेंड्स, हल्दी आधे चम्मच से भी कम डालिएगा, ये मैंने कलर के लिए डाल दिया है। कलर इससे बहुत ही बहुत ही अच्छा आता है और बहुत ही बेस्ट कलर आता है, इसलिए मैंने इसको डाल दिया है। और फ्रेंड्स, अगर आप चाहें तो बेकिंग सोडा का यूज़ कर सकते हैं, बट मैंने बेकिंग सोडा का यूज़ नहीं किया है, मैंने उसको स्किप कर दिया है। अभी देखिए मैं इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी, पहले ड्राई पे ही। अभी मेरा ये ड्राई है, मैं इसको मिक्स कर ले रही हूँ। ये देखिए अब मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। अब फ्रेंड्स, मैं इसमें थोड़ा थोड़ा ही पानी डालूँगी, ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे वरना इसमें लम्स बन जाएंगे।
नहीं तो इसमें लम्स बन जाएँगे।
तो फ्रेंड्स, इसको बराबर मिलाते रहेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर बनाते रहेंगे। फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने थोड़ा थोड़ा पानी डालकर चलाया है और ये देखिए हमारा अच्छे से घोल तैयार हो गया, उसमें लम्स भी नहीं बंधे हैं फ्रेंड्स। बट ये गाढ़ा है, इसलिए हम थोड़ा सा पानी इसमें और डालेंगे। तो ये देखिए मैंने थोड़ा सा पानी और डाल दिया है। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा अच्छे से बेसन का घोल मिक्स हो गया है। देख रहे हैं फ्रेंड्स आप इसकी कंसिस्टेंसी, ना ये बहुत पतला रखेंगे और ना ही बहुत गाढ़ा रखेंगे, सेम ऐसे ही रखेंगे जैसे मैंने रखा हुआ है फ्रेंड्स इसको। और अब हमारा बेसन का घोल रेडी हो गया है। तो फ्रेंड्स, मैं इसको ढककर दस मिनट के लिए रेस्ट पर रख देती हूँ। मैंने इसको ढककर रख दिया, तब तक कि मैं आगे का प्रोसेस कर लेती हूँ। तो फिर मैं देखिए मैंने कढ़ाई ले ली है और गैस पर इसको रख दिया है और मैंने गैस की फ्लेम को ऑन कर दिया है। अब मैं इसमें डालूँगी वन स्पून ऑयल। तो ये देखिए मैंने वन स्पून ऑयल डाल लिया है फ्रेंड्स। मैंने मस्टर्ड ऑयल डाला है, आपको जो डालना हो वो डाल सकते हैं। और मैंने इसमें डाल, देखिए हीटिंग आने लगी अच्छे से, मैंने इसमें डाल दिया है आधा चम्मच ज़ीरा। मैंने इसमें आधा चम्मच ज़ीरा डाल दिया है। और अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ मस्टर्ड सीड, वो भी मैं आधा चम्मच ही डालूँगी। मैंने मस्टर्ड सीड और जीरे को डाल दिया है और देखिए हमारा मस्टर्ड सीड और जीरा चटकने लगा है फ्रेंड्स। इसको हम चला देंगे।
ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको चला दिया है। देखिए फ्रेंड्स, कैसे चटक रहा है हमारा मस्टर्ड सीड। और ये देखिए हो गया। अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ हींग। तो मैं इसमें दो पिंच हींग डाल दे रही हूँ फ्रेंड्स। और मैंने हींग डाल दिया है। हींग डालकर मैं इसमें डाल दूँगी लहसुन पेस्ट, जो कि मैंने पहले ही बनाकर रख लिया था, लहसुन और जिंजर पेस्ट। देखिए मैंने डाल दिया फ्रेंड्स और मैं इसको भून ले रही हूँ। अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ करी पत्ता। चार से छः करी पत्ते भी डाल दीजिएगा फ्रेंड्स। करी पत्ता डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आ जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें करी पत्ता डाल दिया। अब मैं इसमें डाल दूँगी हल्दी पाउडर। ज़्यादा नहीं हल्दी पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा ही हल्दी पाउडर डालेंगे। तो मैंने आधा चम्मच से भी कम हल्दी पाउडर इसमें डाल दिया है और मैं इसमें डाल दूँगी जीरा पाउडर। तो मैंने पहले ही जीरे को भून कर और पीस कर रख लिया था, मैंने जीरा पाउडर इसमें डाल दिया है। अब हम इन सब मसालों को अच्छे से मिला लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब मैं इसमें डाल दूँगी अपने बॉयल किए हुए पटैटो। मैंने दो तीन बॉयल को, आलू को बॉयल कर लिया था, बॉयल करके मैश करके पहले ही रख लिया था फ्रेंड्स। तो देखिए हमने इसमें डाल दिया है और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ ताकि हमारे आलू में और मसाले दोनों एक में मिक्स हो जाएँ। तो देखिए फ्रेंड्स, और फ्रेंड्स सारे प्रोसेस में मैंने गैस की फ्लेम को हाई मीडियम ही रखा है, बहुत हाई नहीं करेंगे और ना ही बहुत लो करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आलू को मिला ले रही हूँ मसालों में। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने आलू को मसाले में मिला लिया है और अब मैं डालूँगी इसमें लाल मिर्च। मैंने इसमें हल्की सी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। और फ्रेंड्स देखिए मैंने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है और अब मैं इसमें डालूँगी नमक। फ्रेंड्स नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डालेंगे, क्योंकि जो मैंने बेसन का घोल बनाया उसमें भी मैंने नमक डाला हुआ है, तो उसी के अकॉर्डिंग आप इसमें भी नमक डालेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए नमक और मिर्ची मैंने दो चीज़ डालकर अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी दो से तीन महीन कटी हुई हरी मिर्च। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने दो से तीन कटी हुई हरी मिर्च इसमें मिक्स कर दी है और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स चाहते तो आप पहले भी डाल सकते थे, पहले डाल देते तो इनका कलर चेंज हो जाता है, तो ये देखने में कम अच्छे लगते हैं, इसलिए मैंने इनको बाद में डाला हुआ है। अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ हरा धनिया। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने हरा धनिया डाल दिया और मैं इसको अच्छे से चला लूँगी और इस स्टेज पर कर दूँगी मैं गैस की फ्लेम को बंद। तो मैंने गैस की फ्लेम को फ्रेंड बंद कर देना है और इसको एक बर्तन में निकाल लेना है। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने इसको एक प्लेट में निकाल लिया है और ये हमारा अच्छे से ठंडा हो गया है। मैंने इसको दस मिनट का रेस्ट दिया था। दस मिनट के रेस्ट के बाद ये देखिए फ्रेंड्स बिल्कुल ठंडा हो गया है। अब इसके हम मीडियम साइज़ के बॉल बना लेंगे। ना बहुत छोटे बॉल बनाएँगे और ना बहुत ही बड़े बॉल बनाएँगे, मीडियम साइज़ के हम इसके बॉल बना लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स मैंने बॉल बना लिया है और ऐसे ही हम दूसरी बॉल भी बना लेंगे।
फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा, पटाटे वड़े जब मीडियम साइज़ के होंगे तो भी बहुत अच्छे अच्छे लगेंगे देखने में और खाने में भी। बहुत छोटे होंगे फ्रेंड्स तो फिर वो पटाटे वड़े वाला लुक्स नहीं आएगा, क्योंकि मैं बना रही हूँ मुंबई के स्पेशल पटाटे वड़े। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे बॉल बना लिए, जो मैंने आलू मतलब पटाटे वड़े की स्टफिंग थी, उसके मैंने सारे बॉल बना लिए हैं। अब मैंने जब बॉल बना लिए हैं तो फ्रेंड्स हम कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए एक तरफ रख देते हैं। हमने कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रख दिया है और ये देखिए जो बेसन का घोल मैंने दस मिनट के लिए रेस्ट पर रखा था। देखिए फ्रेंड्स, हमारा बेसन का घोल दस मिनट के रेस्ट पर रखने के बाद कितना बढ़िया हो गया है। और अब जो मैंने इसमें बॉल्स बनाई हैं वो मैं इसमें डाले दे रही हूँ बेसन के घोल में। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने बेसन के घोल में बॉल डाल दी हैं और उसके ऊपर ऐसे आराम से बेसन डाल देंगे। बेसन डालने के बाद फ्रेंड्स हम लोग जब भी बटाटे वड़े बनाएंगे तो स्पून की मदद से बनाएंगे ताकि हमारे कढ़ाई का तेल भी गर्म गंदा नहीं होगा और ये एक शेप में बनेंगे। फ्रेंड्स ऐसा होता क्या है, कभी-कभी हम लोग हाथ से दबा देते हैं तो हम लोगों के बटाटे वड़े टेढ़े और दब जाते पिचके पिचके होते हैं। तो मैं स्पून की मदद से डाल रही हूँ ताकि हमारा ऑयल भी गंदा ना हो और सारे बटाटे वड़े एक शेप के हों। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैं बटाटे वड़े इसमें डाल रही हूँ। फ्रेंड्स मैंने गैस की फ्लेम को मीडियम रखा हुआ है, अभी बहुत हाई कर देंगे तो नीचे से बटाटे वड़े हमारे बहुत ज़्यादा डार्क कलर के हो जाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स मैंने बटाटे वड़े डाल दिए हैं। अब मैं इस पर ऊपर से ऑयल डालूंगी। फ्रेंड्स अलग से ऑयल मत डालिएगा, जो मैंने कढ़ाई में ऑयल रखा हुआ है इसी में से निकाल के बटाटे वड़ों पे डाल दीजिएगा। फ्रेंड्स ऐसे डालने से होता क्या है कि जो हमारे बटाटे वड़े हैं सेम कलर के होते हैं। ऐसे होता है नीचे किसी और कलर के हो जाते हैं और ऊपर किसी और कलर के हो जाते हैं, इसलिए मैंने ऑयल डाल दिया है ताकि हमारे बटाटे वड़े हर तरफ से एकदम सेम कलर के हों। तो फ्रेंड्स देखिए नीचे से कलर चेंज हो गया है। अब मैं अपने बटाटे वड़ों को चेंज कर ओ पलट दूँगी। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैं बटाटे वड़ों को पलट दे रही हूँ। ऐसे ही मैं सारे बटाटे वड़े पलट दूँगी। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारे सारे बटाटे वड़े पलट गए हैं। अब मैंने इसको मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है फ्रेंड्स, गैस गैस को हाई बिल्कुल नहीं करना है। ये देखिए फ्रेंड्स लग रहे हैं ना हमारे सारे बटाटे वड़े एक ही कलर के, क्योंकि मैंने ऊपर से ऑयल डाल दिया था तो कलर चेंज नहीं होने पाया है। जैसे ऊपर है वैसे ही हमारे बटाटे वड़े नीचे हैं। तो हमारे बटाटे वड़े दोनों तरफ से पक गए हैं फ्रेंड्स। ये देखिए अब मैं इसको निकाल लूँगी। मैंने एक बड़ी कड़छी ले ली है, उसी में निकाल लूँगी ताकि इनका ऑयल अच्छे से निकल जाए। तो देखिए फ्रेंड्स हमारे बटाटे वड़े बनकर रेडी हो गए हैं। देखिए फ्रेंड्स इसका कलर कितना बेस्ट लग रहा है। और ये देखिए फ्रेंड्स हमारे सारे बटाटे वड़े बनकर रेडी हो गए हैं। तो फ्रेंड्स बटाटे वड़े बने हैं और इसके साथ मिर्च ना हो तो कैसे बटाटे वड़े। तो फ्रेंड्स चलिए हम लोग पहले मिर्ची को तल लेते हैं। मिर्ची को तलने के लिए देखिए मैंने पाँच से छः हरी मिर्च ले ली है। फ्रेंड्स हरी मिर्च को ऐसे कभी नहीं तलिएगा वरना ये दग जाएंगी। तो देखिए मैंने इसको बीच से काट लेना है। हल्का सा आप जैसे बीच से चीर देंगे इनको तो इनका दगने का डर ख़त्म हो जाता है फ्रेंड्स। ऐसे ही हम सारी मिर्चों को बीच से कट कर देंगे। ये देखिए मैंने मिर्चियों को कट कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारी मिर्चियाँ कट कर ली हैं। और ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, एक एक मिर्ची को मैंने कट करके रख लिया है। और जो मेरा बटाटे वड़े का ऑयल गर्म हो रहा था, मैं उसी में इन मिर्चियों को डाल दे रही हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए मैंने सारी मिर्चियों को डाल दिया है इसमें और मैं इनको फ्राई कर ले रही हूँ। क्योंकि फ्रेंड्स, बटाटे वड़े खाने का असली मज़ा तो मिर्च के साथ ही आता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी मिर्चियाँ तल कर तैयार हो गई हैं और अब हम बटाटे वड़ों को प्लेट में सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए हमारे बटाटे वड़े बनकर रेडी हो गए हैं। अब मैं इनको प्लेट में सर्व कर रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छे लग रहे हैं ना देखने में। तो फ्रेंड्स, हमारे बटाटे वड़े आपको कैसे लगे हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you thank you for watching.